कि इस बार भी आप सभी के दिवाली अच्छी रही होगी और हर सार की तरहीन दिवाली अच्छी तरा स्थी होगी और चले फिर हमारे रेसिपि के तरप चलतेए आज मैं बनाने वाली हूँ वित्खस बरफी देखिए मैंने तीन कप कोकुनट पुरादा लिया है और हमारे बरफी को थोड़ा सा रिच टेक्चर आने के लिए मैंने आदा कप मिल्क पॉडर लिया है और तीन चमच मैंने मलाई डाल दी है और दो चमच देशीखी और इसमें हमें डाल देना है डेर कप जाता है और दो बन जाता है और देखिए इस तरह से हमें मिला लेना है जब तक इसका डो ना बन जाए तिक इस तरह से इसका एक डोव बन जाता है और देखिए इस तरह से बन गया है और इसे हम निकाल के एक प्लेट में रख देंगे और थोड़ा सा बजा के गड़ाई में ही रख देंगी इसे निकाल के एक प्लेट में सेट करना है देखिए इस तरह से इसे मैंने एक प्लेट में सेट करके रख दिया है और नीचे से हमें मैं थोड़ा सा गी लगा के रखना है प्लेट के उसके बाद ये डो इसमें डाल देना है और मैं इसमें डाल देती हूँ खस वन फोट कप मैंने इसमें खस डाल दिया है मैंने इसमें खस सिरप डाल दिया है आप चाहे तो रोस सिरप भी डाल सकते है चाहे तो दूसरा करना है देखिए इस तरह से और हमारी कोकोनट बर्फी कलरफुल देखने के लिए मैं इसमें कलर डाल देती हूँ फूर्ड कलर और वह ग्रीन कलर है पाउडर कलर है इसमें डाला थे हैं थोड़ा सा तक कि आमारी बर्फी और भी जे अच्छी ध मेर चलरू भील दीकप अले हैं और यह शाप हे और नर्शा है यह अच्छी है खिलни пару हो शहें है औरना अपली देला है उसमिदा गंधिस कर अड़ा पशन जो किदा प्लेट में उसके उपर हम इस उसके बाद हम इसे कrator बई इसे काटकर लिए बना लेंगे हम एपर ऊंड़ी कर लेंगे हम ऐसें hoje सेंट कर लिए ओपर से यह अच्छे सैंट कर लिए उपर से ताकि अच्छे सेंने की अब आप देखिये इस तरह से न सिम्पल और आजी कर दे सकते हैं इसी तरह से सिम्पल और इजी रेडियन्स होते है AREमें इसके-ओं आसान और इसी इजिली घर पे बना सकते हैं कोई भी यही तेवार में इसे हम शामिल ग्राट सकते हैं और वो भी आसानी से जो भी हमारे घर में इंग्रिडियन्स होते है उसी में ये भरफी बन जाती है अगर मेरे रिस्पी आपको अचे लगे तो प्लीज सब्सक्राइब करना मत भूलिए